राजिस्तान के जैपुर में हवा महल विधायक बालमुकुन्द की वज़े से एक बार फिर बड़ा हंगामा हुआ बीजेपी विधायक बालमुकुन्द बास बदनपुरा के शिया इमामगा मस्जित में घुस गए वहाँ उन्होंने हंगामा करते वे कहा कि ये देव स्थान है घटना के वक्त थी मस्जित में नमाज होने वाली थी ऐसे में बड़ी संख्या में नमाजी मस्जित में मौजूद थे विधायक बालमुकुन्द आचारे ने जब मस्जित में घुसकर बवाल काटा तो लोगों ने पुलिस को सूचना दी लेकिन पुलिस के आने से पहले ही गधायक बाबा बालमुकुन वहां से भाग निकले नमाजियों के मताबे शिया इमामगाह मस्जद में नमाज होने वाली थी बाड़ी संक्या में नमाजी मस्जद पहुँच चुके थे इतने में हवा महल से बीजेपी विधायक बाबा बालमुकुन अपने समर्दकों के साथ पहुचे और हंगामा करने लगी उन्होंने दावा किया कि इस मस्जद का निर्बाद मंदिर और देवस्थान की जमीन पर किया गया है उनके इस दावे की वज़ह से मस्जद में काफी देर तक ट्रामा चला इस दोरां शिया समाज के लोगों ने उन्हें मस्जद और जमीन के दस्तावेज भी दिखा है उन्हें ये भी बताया गया कि ये मस्जद वक्फ की जमीन पर बनी है बवाल बढ़ने पर लोगों ने पुलिस को सूचना दी इसके बाद पुलिस मौके पर पहुँची लेकिन उससे पहले विधायक मौके से भाग निकले मस्जद में मौजूद लोगों ने पुलिस को बताया कि विधायक बाबा बाल मुकुन ने इस तरह की हरकत कोई पहली बार नहीं की वो अकसर किसी ना किसी मस्जद में घुश जाते हैं और लोगों को आतंकवादी बताते हुए जमीन खाली कराने के लिए हंगामा करने लगते हैं इसकी वज़ा से लोगों की भावनाय आहत होती हैं और जगडे पसात की स्थिती बन जाती है लोगों ने पुलिस को भी मस्जद और मस्जद की जमीन से संबंदित दस्तावेश दिखाए इमामबाडे के इमाम ने पुलिस को दिये शिकायत में बताया कि विधायक ने उनके साथ बत्तमीजी की यही नहीं वो मना करने के बाद भी इबादत गहा में जूते चपल पहन कर घुज गए और महिलाओं के साथ बरसुलूकी की इमाम ने सवाल उठाया कि वो खुद एक मंदिर के पुचारी है ऐसे में उनके इस बताव को कहा तक जायज माना जा सकता है इमाम सवेद बाकी लोगों ने बताया कि बाबा बाल मुकुत के साथ कुछ भू माफिया भी मजजित में आये थी उनका आरोप है उनकी नजर वक्व की बेशकीमती 14 बिगे जमीन पर है